So guys, आज का जो वीडियो होने वाला है that will be an eye opener video इंशाल्लाह, क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग ये 20 इंपॉर्टेंट ratios देखने वाले हैं और कुछ अलग तरीके से देखेंगे। एंड I am sure कि ये वीडियो देखने के बाद में किसी भी कंपनी को देखने का नज़रिया आपका चेंज हो जाएगा टोटली, और आप लोग खुद से बोलने लगेंगे कि ये कंपनी अच्छी है या बुरी है। Okay, now before starting this video, अगर आप लोग ने इससे पहला वाला वीडियो अगर नहीं देखा है जहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट corporate actions के बारे में बताया है और कुछ इंपॉर्टेंट बेसिक चीज़ें बताई है कंपनी के बारे में, तो वो पहले देख लीजिए, उसके बाद ही आप लोगों को ये वीडियो अच्छे से समझ में आने लगेगा। ठीक है, तो यहाँ पर एक सिंगल वीडियो में हम लोग ये सारे ratios देख लेंगे और काफ़ी इंटरेस्टिंग वे में और सारी एग्जाम्पल्स के साथ में देखेंगे। और अगर आप लोगों को ये लगने लगे कि ये इंपॉर्टेंट ratios पढ़ने बैठ गए तो कब हम लोग कंपनी को बाय करेंगे या सेल करेंगे और ये सारी चीज़ें कब करेंगे फिर, तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये, ये सारे प्रोसेस को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में ऑटोमेट करने वाले हैं। हम लोग कुछ ऐसे पैरामीटर सेट कर लेंगे जिसके एक क्लिक पर हम लोग को 8000 में से अच्छी इंपॉर्टेंट कंपनीज निकल के आनी शुरू हो जाएंगी। ओके, बट ये वीडियो शुरू करने से पहले एक सिंपल सा सीक्रेट मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, वो ये कि किसी भी कंपनी के अच्छे होने की निशानी ये होती है कि उसके प्रमोटर्स के पास में उसका स्टेक ज़्यादा होना चाहिए। ओके, और ये बोला जाता है कि किसी भी कंपनी में अगर उसके प्रमोटर का स्टेक मोर देन 50% है तो वह एक अच्छी कंपनी है, और अगर ये स्टेक मोर देन 60 और 70% है तो ये काफ़ी अच्छी कंपनी मानी जाएंगी। ओके, अब प्रमोटर्स का स्टेक चेक कैसे किया जाए, तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे स्क्रीनर डॉट इन पर, एक कंपनी का नाम डाल रहा हूँ मैं यहाँ पर, जैसे कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़, जो काफ़ी नामचीन कंपनी है और हर एक के ज़माने पर ये कंपनी होती है, और निफ्टी में सबसे ज़्यादा वेटेज जिस कंपनी का है वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज़। और कोई बंदा बोले कि ये फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है या वीक कंपनी है, तो मैं यहाँ पर दिखाता हूँ इसके ratios के बारे में। तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे नीचे और अगर हम लोग देखें इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो यहाँ पर प्रमोटर्स का स्टेक यहाँ पर दिखा रहा है 50% के नियर, और इसमें कुछ इन्वेस्टर्स भी है जैसे F I Is, D I Is, then government, then इसके बाद में पब्लिक। तो काफ़ी लोग इसमें इंटरेस्टेड है कंपनी में। अभी अगर कोई बंदा बोले कि 50% तो स्टेक है तो ये काफ़ी अच्छी कंपनी होगी, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को एडवांस ट्रिक बताऊँगा कि आपको जाना है प्रमोटर्स के अंदर और देखना है कि ये कंपनी को जिसने फॉर्म किया था उसका स्टेक कितना है इसमें। ओके, तो ये कंपनी में स्टेक अंबानी का होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पर अगर मैं जाके देखूँ तो यहाँ पर मुझे दिख रहे भाई ये अंबानी फैमिली मेम्बर्स है ना, मुकेश अंबानी, नीता अंबानी है ना, Isha Ambani, Akash Ambani. Okay, but stake की जब मैं बात करूँ तो इनका स्टेक जस्ट है point one two percent, point one two percent. Okay, देख लीजिए आप लोग। और अंबानी अगर मैं देखूँ तो कोई दिख ही नहीं रहा है यहाँ पर। अगर ये टोटल अंबानी जो भी दिख रहे हैं उनके अगर स्टेक की मैं बात करूँ तो ये पूरों का निकल के 1% भी नहीं आ रहा है। तो क्या ये कंपनी अच्छी होंगी या बुरी होंगी? अगर इस कंपनी में स्टेक की बात करूँ तो स्टेक है किसका, तो कुछ और कंपनीज ने अपना स्टेक लेके रखा है इस कंपनी में। देखिए आप लोग, इसमें हालांकि कुछ रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के भी कुछ होल्डिंग्स होंगे प्राइवेट लेवल पर, बट अगर मैं प्रमोटर्स की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग देखिए कि प्रमोटर्स का स्टेक टोटल 1% भी नहीं निकल के आ रहा है। तो आप खुद ही समझ जाओगे कि ये वीडियो में आप लोगों को क्या चीज़ मालूम पड़ने वाली। ओके, तो यहाँ पर फिर कौन सी कंपनी अच्छी मानी जाएंगी, मैं यहाँ पर आप लोगों को एग्जाम्पल दिखाता हूँ एक कंपनी की, that is Mirza international company. Okay, और इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को मैं आप लोग को दिखाता हूँ। अगेन यहाँ पर प्रमोटर्स है, एफ I I, C I I सब पब्लिक है। यहाँ पर देखिए आप लोग प्रमोटर्स का स्टेक, यहाँ पर स्टेक कुछ दिख के आ रहा है मुझे फाइनली 71%। और अगर मैं यहाँ पर जाके अगर क्लिक करके देखूँ तो यहाँ पर देखिए जितने भी सारे नाम यहाँ पर आ रहे हैं सब मिर्ज़ा है। मतलब ये एक ऐसी कंपनी है जहाँ पर फैमिली मेम्बर्स के पास में ही पूरा स्टेक है, मतलब फैमिली मेम्बर्स ही मिलके ये कंपनी को जब चला रहे हैं और ये कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज़ के हाथों में नहीं है कंपनी, तो ऐसी कंपनी हम लोग समझ सकते हैं कि एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी होगी जहाँ पर प्रमोटर्स ने ही अपना स्टेक ज़्यादा रखा है इसमें। तो जब इन लोग ने अपना स्टेक रखा है तो इन लोग डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो सोचेंगे कि ये कंपनी को कौन से लेवल पे लेके जाना है। ओके, तो ये रहती है बात इंपॉर्टेंट कंपनीज़ की। ओके, खैर हम लोग देखेंगे यहाँ पर इंपॉर्टेंट fundamental ratios और ये बेसिस पे कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे कि कंपनी ये पैरामीटर्स में अच्छे से बैठ रही है या नहीं बैठ रही है। ठीक है, सो हम लोग देखते हैं यहाँ पर सबसे पहला रेशियो यहाँ पर इंपॉर्टेंट Market capitalization. तो यहाँ पर Market capitalization का फॉर्मूला होता है number of equity shares into current market price, कि स्टॉक मार्केट में जितने भी शेयर्स ट्रेड हो रहे हैं कोई कंपनी के, अगर मैं उसको इंटू कर दूँ उसके करंट मार्केट प्राइस से तो निकल के आ जाएगा पूरा Market capitalization. तो ये चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है और ऐसे समझ के चलो कि सबसे पहले ही आ जाती है और दिख के भी आ जाती है कि किसी भी कंपनी का मार्केट कैप क्या दिखा रहा है, क्या वो लार्ज कैप कंपनी है, क्या वो मिड कैप कंपनी है, क्या वो स्मॉल कैप कंपनी है, एक्सेट्रा। अब यहाँ पर बहुत सी कंपनीज ऐसी होती है जो आप लोग को इस मामले में एड़ा बनाती है। कैसे? अगर वो स्मॉल कैप कंपनी है तो वो अपने मार्केट कैप को बढ़ा के मिड कैप या लार्ज कैप दिखा देती है। तो ये चीज़ कैसे हम लोग को समझ में आएंगी? यहाँ पर देखिए एक कंपनी है जिसके स्टॉक की प्राइस है रुपीज़ टेन और ऐसे समझ के चलो कि उसके टोटल शेयर्स हैं हंड्रेड। ओके, तो सेकेंडरी मार्केट में जो शेयर्स उसके ट्रेड हो रहे हैं वो कितने हैं? हंड्रेड। अगर मैं इसका मार्केट कैपिटल निकालूँ तो ten into hundred equals to thousand rupees, तो इसका मार्केट कैप हो गया भाई थाउजेंड रुपीज़ और ये हो गई एक स्मॉल कैप कंपनी। ठीक है, अब यहाँ पर ये कंपनी में ग्रोथ आई, ठीक है, ये कंपनी में ग्रोथ आई और इसकी प्राइस बढ़ के हो गई thirty rupees. Okay, thirty rupees जब हो गई तो मैंने क्या किया, थर्टी इंटू हंड्रेड किया तो वो बेसिस पे इसका मार्केट कैप निकल के आ गया थ्री थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, अब ये चीज़ तो मुझे समझ में आ रही है कि ये सीधी सीधी चल रही है। ठीक है, अब अचानक ऐसा हुआ कि एक फेक कंपनी आई जिसकी प्राइस भी थी टेन रुपीज़ और उसका मार्केट कैप था थाउजेंड रुपीज़ और जैसे ही हम लोग ने बाद में देखे तो उस कंपनी के स्टॉक की प्राइस हो गई फाइव रुपीज़। तो फाइव रुपीज़ होने के बाद में उसका मार्केट कैप दिखा रहा है यहाँ पर फाइव थाउजेंड रुपीज़। अब ये कैसे पॉसिबल है? अब अगर इसके स्टॉक की प्राइस कम हो रही है तो इसका मार्केट कैप भी कम होना चाहिए, बट यहाँ पर इसका मार्केट कैप बढ़ के फाइव थाउजेंड रुपीज़ हो चुका है। तो ये कैसे पॉसिबल है? तो यहाँ पर एग्जैक्टली हुआ क्या है, दिस इज़ दी सिनेरियो कि ये जो कंपनी का मार्केट कैप निकाला गया है, this is due to this formula, ये इसकी करंट मार्केट प्राइस थी रुपीज़ टेन और नंबर ऑफ शेयर्स थे हंड्रेड। ओके, तो थाउजेंड निकल के आया। देन यहाँ पर क्या हो गया कि इसकी करंट मार्केट प्राइस इंक्रीज हो गई तो वो बेसिस पे थ्री थाउजेंड आ गया। बट यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर करंट मार्केट प्राइस तो फाइव रुपीज़ थी, but number of equity shares यहाँ पर थाउजेंड हो गए, तो वो बेसिस पे फाइव थाउजेंड हो गया। तो यहाँ पर आपको घुमाया गया है। यहाँ पर ये जो फॉर्मूला है जहाँ पर market cap equals to number of equity shares into current market price है, वहाँ पर instead of current market price number of equity shares बढ़ाए गए हैं। Okay, and it is not a good sign. अगर किसी कंपनी का मार्केट कैप बढ़ रहा है तो वो उसके प्राइस की बेसिस पे नहीं बल्कि उसके शेयर्स के बेसिस पे बढ़ रहा है। तो ये चीज़ हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? तो मैं यहाँ पर जाऊँगा स्क्रीनर डॉट इन पर और यहाँ पर टाइप कर लूँगा कोई कंपनी का नाम। मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर कोलगेट पालमोलिव और यहाँ पर मुझे दिखा रहा है भाई इसका market cap that is forty four thousand crore के आसपास में, ठीक है। अब मुझे देखना है कि ये कंपनी का मार्केट कैप किस रेंज में बढ़ा है। जैसे मैं मार्केट कैप हिस्टोरिकल निकाल लूँगा थोड़ा सा, market capitalization five years back, और क्या निकालूंगा market capitalization three years back. तो यहाँ पर पाँच साल पहले इसका मार्केट कैप ट्वेंटी एट थाउजेंड के करीब था, देन तीन साल पहले थर्टी फोर थाउजेंड के करीब में, और अभी जो चल रहा है फोर्टी फोर थाउजेंड के करीब में। तो ये चीज़ मुझे एक सच्चाई दिखा रही है कि मार्केट कैप में जो ग्रोथ हो रही है ना ग्रेजुअली हो रही है, यहाँ पर कुछ फेक ग्रोथ नहीं दिख रही है। और ये जो कंपनी है इसकी करंट मार्केट प्राइस फ़िलहाल जो चल रही है वो है सोलह सौ इकतीस रुपये। अब मुझे ये चीज़ देखनी है कि ये जो मार्केट कैप बढ़ रहा है ये प्राइस की वजह से बढ़ रहा है या नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स की वजह से, ठीक है। तो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स में ग्रोथ मुझे कैसे समझ में आएगी? मैं यहाँ पर एक्सपोर्ट टू एक्सेल पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर ये शीट में जाऊँगा और इसके अंदर मुझे ये नीचे जो टैब्स दिख रहे हैं ना, इसमें से डेटा शीट वाले टैब में जाना है और इसको स्क्रॉल करके नीचे देखना है। यहाँ पर मुझे दिख जाएगा नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स जो टोटली कांस्टेंट है, जो ना इंक्रीज़ हुए हैं ना डिक्रीज़ हुए हैं। तो ये एक अच्छी साइन है कि कंपनी का जो मार्केट कैप बढ़ा है ये इसके करंट मार्केट प्राइस की वजह से बढ़ा है, ठीक है। अब सिमिलरली अगर मैं कोई और कंपनी की बात करूँ, यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं लेता हूँ डी एल एफ। अब ये कंपनी का मैं देख रहा हूँ कि मार्केट कैप जो था फाइव इयर्स बैक कितना था, थर्टी फाइव थाउजेंड। तीन साल पहले बढ़ना चाहिए था, बट ये कितना हो गया थर्टी फोर थाउजेंड, चलो ठीक है। पर अभी क्या दिखा रहा है वन लैख एटीन थाउजेंड। तो इतना ग्रोथ तीन साल के अंदर सडनली इतना इंक्रीज इन ग्रोथ, तो ये कैसे पॉसिबल है? तो यहाँ पर मैं इसकी प्राइस देख रहा हूँ फोर सेवेंटी एट है। अब मैं देखता हूँ इसके नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स, तो यहाँ पर मैं इसको एक्सपोर्ट टू एक्सेल करता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर डेटा शीट में जाके नीचे देखता हूँ नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स, तो ये देखिए यहाँ पर ग्रोथ इसमें दिख रहा है मुझे। तो ये कंपनी का जो मार्केट कैप जो सडनली बढ़ा है ना, तीन साल पुराना जो भी अभी दिख रहा है हम लोग को, it is not due to the market price, it is due to what, number of equity shares. तो क्लियर क्लियर ये चीज़ हम लोग को यहाँ पर दिख जा रही है, ठीक है। तो ये था हमारा first important parameter, okay, that is the market capitalization. अब नेक्स्ट वैल्यू इसमें है Book value.
Book value का मतलब मैंने लास्ट वीडियो में ही बता दिया था कि जो भी कंपनी जब स्टॉक मार्केट में लिस्ट होती है तो जो इनिशियल प्राइस होती है उसको बोलते हैं हम लोग उसकी Book value, और जैसे ही वो लिस्ट हो जाती है तो उसके बाद में उसमें ट्रेडिंग शुरू हो जाती है। अब ट्रेडिंग शुरू होने से उसकी प्राइस कम ज़्यादा होना शुरू हो जाती है, तो हम लोग वो प्राइस को बोलते हैं उसके करंट मार्केट प्राइस। ओके, अब आप लोग ही सोचो कि कोई कंपनी की प्राइस अगर उसके Book value से बढ़ के निकल के आ रही है तो वो एक अच्छी कंपनी होगी। अगर कोई कंपनी की प्राइस उसकी Book value से नीचे जा रही है तो समझ जाओ कि जो प्राइस पे वो लिस्ट हुई है वहाँ से वो कम होती जा रही है। और कुछ कुछ कंपनीज ऐसी होती है जो जिसकी Book value और करंट मार्केट प्राइस इक्वल होती रहती है। बट ये कोई एक ऐसा रेशो नहीं है जिसकी बेसिस पे हम लोग ये बोल दें कि कंपनी अच्छी नहीं है, बुरी है या ऐसा कुछ है इसमें। तो हम लोगों को कुछ और एनालिसिस करना होगा और हम लोग ढूंढते भी नहीं बैठेंगे कि कौन सी ऐसी कंपनी है जिसमें ये चीज़ें कम ज़्यादा हो रही है, ठीक है। तो it's better कि हम लोग एक अच्छा रेशो देखें यहाँ पर, जिसका नाम होता है भाई Price to Book value. और इसमें हम लोग क्या करते हैं, हम लोग उसकी करंट मार्केट प्राइस को डिवाइड कर देते हैं उसके Book value से। तो किसी भी कंपनी के प्राइस को अगर मैं Book value से डिवाइड कर रहा हूँ तो ये रेशो निकल के आएगा। सपोज करो कि कोई एक कंपनी है जिसकी प्राइस है थाउजेंड रुपीज़ और उसका Book value है हंड्रेड रुपीज़। तो मैंने जब थाउजेंड को हंड्रेड से डिवाइड कर दिया तो P B ratio निकल के आ गया टेन। अब टेन में को ये चीज़ बता रहा है भाई कि ये जो कंपनी है ये अंडर वैल्यूड है कि ओवर वैल्यूड है। अब आप खुद ही देख के मुझे बताओ कि कोई कंपनी अगर लिस्ट हुई थी सौ रुपये के रेट पर और उसकी वैल्यू अभी चल रही है दस गुना बढ़ के, मतलब थाउजेंड रुपीज़, तो डेफिनेटली वो एक्सपेंसिव हो चुकी है। ओके, तो ये कंपनी ओवर वैल्यूड हो चुकी है, ये चीज़ मुझे ये रेशियो से मालूम पड़ रही है। ओके, तो अब हम लोग कैसे कंक्लूड करेंगे, अगर किसी कंपनी का P B ratio five से ऊपर है तो मतलब वो कंपनी एक्सपेंसिव है हमारे लिए, हम उसमें हाथ नहीं डालेंगे। अगर किसी कंपनी का P B ratio दो से पाँच के बीच में है मतलब नॉर्मल है, और अगर किसी कंपनी का P B ratio less than two है तो वो अंडर वैल्यूड कंपनी है। ओके, और अगर किसी कंपनी का P B ratio less than one है मतलब ये हमारे लिए अब अपॉर्चुनिटी है कि अगर इस कंपनी के और भी फंडामेंटल्स अच्छे हैं तो ऐसी कंपनी को मैं पिक कर सकता हूँ, ठीक है। अब हम लोग एग्जाम्पल के ज़रिए समझेंगे ये चीज़। यहाँ पर दो कंपनीज है आपके सामने, एक है इसमें बालकृष्णा इंडस्ट्रीज़ जिसको बी के टी बोलते हैं हम लोग, और ये भी टायर बनाती है, और सेकंड कंपनी है एम आर एफ लिमिटेड जो कि बहुत फेमस है। अब यहाँ पर अगर करंट मार्केट प्राइस की मैं बात करूँ तो ये कंपनी का करंट मार्केट प्राइस चल रहा है चौबीस सौ रुपये और ये कंपनी का चल रहा है अराउंड वन लाख रुपीज़। तो अगर कोई बंदा पूछे कि भाई दोनों में से कौन सी कंपनी एक्सपेंसिव है, तो डेफिनेटली हमारे माइंड में एक ही क्लिक आएगा कि भाई एम आर एफ ज़्यादा एक्सपेंसिव है और ओवर वैल्यूड कंपनी है। बट अगर मैं कैलकुलेट करने बैठूँ और देखूँ तो इसका P B ratio निकल के आ रहा है सिक्स पॉइंट वन थ्री और इसका कितना निकल के आ रहा है टू पॉइंट एट सेवन। मतलब ये हो रहा है कि ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी ये अपने रेट के जस्ट डबल या ट्रिपल पहुँच चुकी है और ये कंपनी अपनी इनिशियल प्राइस से छः गुना बढ़ चुकी है, मतलब ये कंपनी एक्सपेंसिव मानी जाएंगी। आ रही बात समझ में? तो ये चीज़ आप लोग को दिखेंगी कहाँ पर, तो हम लोग यहाँ पर अगेन देखेंगे, यहाँ पर आपको डालना है, फॉर एग्जांपल एम आर एफ डाल रहा हूँ मैं और क्लिक कर रहा हूँ, तो यहाँ पर आप नीचे जाएंगे, और ये जो है ये है आपका P B ratio. तो देखिए बालकृष्णा इंडस्ट्रीज़ है जिसका सिक्स पॉइंट वन थ्री है, then M R F का यहाँ पर टू पॉइंट एट सेवन आ रहा है, देन सब्सिक्वेंटली जो भी यहाँ पर स्टॉक्स है उसके वैल्यूज़ निकल के आ रहे हैं। अब ये जो कंपनी का काफ़ी कम निकल के आ रहा है तो ये हमारी अपॉर्चुनिटी है, हम लोग को अच्छे से इसको एनालाइज करके कुछ और इसके फैक्टर्स देख के देखना चाहिए कि कंपनी अच्छी है बुरी है, ठीक है। तो इसको हम लोग कहाँ पर देखेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले तो दिख जाएगा Book value, और P B ratio अगर देखना है तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिख लेंगे Price to Book value, और नीचे यहाँ पर दिख रहा है और ये आ गया मेरा Price to Book value. तो एम आर एफ अगर मैं देख रहा हूँ तो इसका यहाँ पर Price to Book value आ रहा है, मतलब फेस वैल्यू इसकी दस रुपये थी और जब ये स्टॉक मार्केट में लिस्ट हुआ था तो इसकी प्राइस थी कुछ थर्टी फोर थाउजेंड के करीब में, और अब इसकी प्राइस कितनी चल रही है वन लाख के करीब में। तो इसका P B ratio कितना निकल के आ रहा है भाई टू पॉइंट एट सेवन, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे यहाँ पर Pledge percentage, ओके। तो Pledge percentage का मतलब ये हुआ कि जब कंपनी पर ऐसी नौबत आ जाती है कि उसे फंड्स की ज़रूरत होती है या उसको अपना लोन चुकाना होता है या कुछ पेमेंट करनी होती है और उसके पास पैसे नहीं होते तो वो अपने शेयर्स को गिरवी रख देती है, ओके। तो डेफिनेटली एक निगेटिव साइन है किसी भी कंपनी के लिए कि ऐसी कौन सी नौबत आ गई कि कंपनी को अपने कि कंपनी को अपने शेयर्स को गिरवी करना पड़ा, ओके। तो ये एक अच्छा रेशो नहीं माना जाएगा। अगर हम लोग को ऐसी कोई कंपनी दिख रही है तो हम लोग को उसको इवेलुएट कैसे करना है, अगर इसका Pledge percentage अबाव टेन है, दस परसेंट से ज़्यादा है, तो मतलब हम लोग को ऐसी कंपनी में हाथ नहीं डालना है। अगर इसका Pledge percentage पाँच से दस के बीच में है, अगेन हम लोग इसको इग्नोर ही करेंगे। अगर एक से पाँच के बीच में है तो हम लोग इसको अच्छे से एनालाइज करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स और देखेंगे इसके। और अगर लेस देन वन है या है ही नहीं तो इट्स बेटर कि ऐसी कंपनी में हम लोग हाथ डालें। तो हम लोग को ऐसी कंपनी देखना चाहिए जिसका Pledge percentage कुछ भी ना हो, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम लोग को देखना है कुछ कंपनीज तो देखते हैं हम लोग यहाँ पर, मैं डालता हूँ यहाँ पर वेदांता लिमिटेड और इसका मैं Pledge percentage देख लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं टाइप करूँगा Pledge percentage, तो ये यहाँ पर आ गया। तो इसका Pledge percentage है भाई हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट गिरवी है ये कंपनी, तो ऐसी कंपनी में डेफिनेटली मैं हाथ नहीं डालूंगा। ये कंपनी के कुछ और भी प्रॉब्लम्स होंगी, क्या पता क्या प्रॉब्लम्स होंगी मुझे, बट ऐसी कंपनी में हाथ नहीं डालना है, ठीक है। अगर मैं दूसरी कंपनी की बात करूँ यहाँ पर टी सी एस की, तो टी सी एस का Pledge percentage देखिए आप लोग ज़ीरो पॉइंट फोर एट परसेंट, मतलब यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं कि इस पर प्लेज है ही नहीं, है ना। तो ये एक अच्छी कंपनी मानी जाएंगी और वेदांता में Pledge percentage ज़्यादा माना जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट पैरामीटर हम लोग देखेंगे यहाँ पर, that is Interest Coverage ratio. तो किसी भी कंपनी में इंटरेस्ट चुकाने की जो कैपेसिटी होती है ना, उसको हम लोग बोलते हैं Interest Coverage ratio, ओके। तो इसको हम लोग ईयर से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो उसके पास में इन हैंड कितना कैश पड़ा है जिसे वो ईजिली पे कर सके, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं Interest Coverage ratio. सपोज करो कि अगर किसी बंदे ने होम लोन लेके रखा है और उसको ईयरली उसे वन लाख रुपीज़ चुकाना होता है, ठीक है। अब उसके अकाउंट में थ्री लैक्स रुपीज़ पड़े हैं, ठीक है। तो उसका Interest Coverage ratio क्या निकल के आएगा भाई, उसका Interest Coverage ratio निकल के आएगा थ्री।
कि तीन साल तक वो ईजीली उस लोन को, लोन के इंटरेस्ट को चुका पाएगा। उसके बाद उसको क्या करना पड़ेगा, पैसे का, पैसों का बंदोबस्त करना होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Interest Coverage ratio. तो किसी भी कंपनी का Interest Coverage ratio अगर अच्छा है, मतलब उसके पास में इन हैंड उतना पैसा है कि वो ईजीली इंटरेस्ट को चुका सके, तो उसके लिए लोन लेना भी कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का निकल के आ रहा है यहाँ पर 5.84, मतलब इसके पास में इन हैंड इतना पैसा है कि पाँच साल तक वो अपने इंटरेस्ट को कवर कर सकती है, अपने इंटरेस्ट को पे कर सकती है। Then T C S का 74 निकल के आ रहा है, मतलब टी सी एस के पास में इन हैंड इतना पैसा है कि 74 ईयर्स तक अपने इंटरेस्ट को पे कर सके। इन्फोसिस का 117 निकल के आ रहा है। बट यहाँ पर ये कंपनीज का देखिए, वोडाफोन के पास में इतना भी पैसा नहीं है कि एक साल तक अपने इंटरेस्ट को पे कर सके। तेजस नेटवर्क्स और बुरा हाल है, जोमेटो का तो और बुरा हाल है कि माइनस नाइनटीन में जा रही है, ठीक है। तो ऐसी कंपनी में हम लोग ने हाथ नहीं डालना है, ठीक है। तो यहाँ पर कंक्लूजन क्या होगा, ऐसी कंपनी जिसका interest coverage ratio less than two है तो हम लोग लेंगे नहीं, लेस देन टू को भी नहीं लेंगे। अगर मोर देन टू है तो ओके है, और मोर देन थ्री अगर है तो हम लोग ऐसी कंपनी को प्रीफर करेंगे, ओके। अब ये कहाँ पर हम लोग देखेंगे, तो हम लोग जाएंगे यहाँ पर अगेन, और T C S for example यहाँ पर लिखा है, तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे Interest Coverage ratio. तो ये इसका निकल के आ रहा है भाई सेवेंटी फोर, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग देख लेंगे Cash Flow. अब Cash Flow जो होता है किसी कंपनी का, उसे हम लोग नेट Cash Flow के फॉर्म में कैलकुलेट करते हैं, जहाँ पर ये तीनों वैल्यूज़ को हम लोग सम कर लेते हैं, ठीक है। तो cash from operating activity, then cash from investing activity, and finally cash from financing activity, okay. तो अब अगर किसी कंपनी का Cash Flow हम लोग को देखना है और वो माइनस दिख रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी बुरी है। हम लोग को ये तीनों पैरामीटर्स को देखना होगा कि कहीं वो कंपनी ने कुछ इन्वेस्ट तो नहीं करके रखा है, या उसने फाइनेंस तो नहीं करके रखा है, या ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स उसके अच्छे चल रहे बुरे चल, हर चीज़ हम लोग को देखनी होगी इसमें, ठीक है। तो हम लोग इसको देखते हैं। तो यहाँ पर हम लोग एग्जाम्पल देखेंगे डीमार्ट की, और Cash Flow आप लोग को यहाँ से दिख जाएगा। Cash Flow यहाँ हम लोग नीचे स्क्रॉल करके नीचे जाके बैलेंस शीट के नीचे यहाँ से देख लेंगे, ठीक है। अब इस कंपनी का Cash Flow हम लोग को क्या दिखा रहा है, पॉजिटिव में दिखा रहा है, ठीक है। पहले माइनस में चल रहा था, बट ये हम लोग को अच्छे से अंदर जाके देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ पहला वाला कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी, तो ये जो कंपनी का दिख रहा है हम लोग का मामला, यहाँ पर देखिए प्रॉफिट्स फ्रॉम ऑपरेशन कितना दिख रहा है, तीन हज़ार छः सौ उनसाठ करोड़। तो उसको अपने ऑपरेशन से इतना प्रॉफिट मिल के आया, काफ़ी अच्छी बात है। Then receivables मतलब इतना पैसा उसको मिला है, ठीक है। इन्वेंट्री मतलब इतनी इन्वेंट्री भरी पड़ी है जो अब तक बिकी नहीं है, तो ये माइनस में दिखाएगा। Then payables मतलब इतना पैसा उसने पे कर दिया है, है ना, किसी को, तो ये पेएबल्स में आ जाएगा, ठीक है। Then other W C items यहाँ पर दिख रहा है। Then direct tax उसने जो पे किया था ये माइनस में दिखा रहा है, ठीक है। तो जो इसकी तरफ से गया वो माइनस में दिखा रहा है, और वो ऐसे लाइबिलिटीज हम लोग कंसिडर कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये हम लोग को दिख रहा है first factor that is cash from operating activity. Then second इसमें दिखा रहा है कैश फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। यहाँ पर तो इसने कुछ एसेट्स को परचेस किया है, तो ये वजह से इसकी माइनस साइन यहाँ पर आ रही है, ठीक है। तो ये कंपनी के लिए बुरी साइन नहीं है, अच्छी साइन है। ये कंपनी ने कुछ एसेट्स परचेस किए और एसेट्स कभी भी वैल्यू देते हैं, ठीक है। यानी इसने कुछ एसेट्स को सोल्ड किया है, that is just five crore value, और इन्वेस्टमेंट इसने कुछ परचेस करके रखी है। अगेन उसके पास पैसा सरप्लस में होगा तो उसने इन्वेस्टमेंट करके रखा रहेगा, तो इतना पैसा उसने दिया है उसके लिए। इन्वेस्टमेंट कुछ रिलीज़ किया है तो छः करोड़ यहाँ पर पैसा उसको मिला उसका, ठीक है। इंटरेस्ट रिसीव्ड हुए हैं, जो भी इन्वेस्टमेंट करा रहेगा तो उसको थर्टी नाइन करोड़ के इंटरेस्ट मिले होंगे, ठीक है। तो ये सारी एक्टिविटी हम लोग को दिख रही है यहाँ पर इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में। नेक्स्ट हम लोग को क्या दिख रहा है यहाँ पर, कैश फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी। तो प्रोसीड्स फ्रॉम शेयर्स, तो जो शेयर्स से इसको रेवेन्यू जनरेट हुआ है वो है फिफ्टीन करोड़ रुपीज़, ठीक है। यहाँ पर उसके बाद में कौन से पॉइंट्स आ रहे हैं भाई, proceeds from debentures, proceeds from borrowing मतलब क्या होता है भाई कि कंपनी ने अगर कुछ लोन लेके रखा है तो यहाँ पर कुछ वैल्यू लिख के आएंगी। जैसे यहाँ पर देख लीजिए कि इसने इतने करोड़ का लोन लिया था और रीपेमेंट ऑफ बोरोइंग का मतलब उसने उतना पेमेंट चुका भी दिया, ठीक है। तो ये पॉजिटिव नेगेटिव साइन आप लोग को दिखना शुरू हो जाएंगे। तो अभी इस मामले में तो इसने ना कोई लोन लिया है ना उसको पे किया है, तो ये एक अच्छी साइन है कंपनी के लिए। देन इंटरेस्ट पेड, तो यहाँ पर इसने कुछ इंटरेस्ट पे किया है। फॉर एग्जांपल डी मार्ट में किसी ने कुछ इन्वेस्ट किया होगा तो उन लोग को एज ए इंटरेस्ट उसने पे किया होगा इतना अमाउंट, ठीक है। देन कुछ फाइनेंशियल लाइबिलिटीज़ इसकी दिख रही हैं जो माइनस में जा रही है, ठीक है। तो ये तीनों ratios को अगर मैं मिला लूँ तो यहाँ पर ये ऑपरेशन से जो प्रॉफिट मिल रहा है काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो वो बेसिस पे इसका जो नेट Cash Flow निकल के आ रहा है वो काफ़ी अच्छा निकल के आ रहा है, मतलब वन वन टू करोड़। तो Cash Flow का मतलब यही होता है भाई कि कंपनी में पैसा आ रहा जा रहा कैसे, ठीक है। तो ये तरीके हम लोग को दिख गए यहाँ पर, ठीक है। अब अगर इसकी जगह पर मैं कोई और कंपनी देखूँ, जैसे मैं देख रहा हूँ यहाँ पर सन कॉपर देख लेता हूँ मैं यहाँ पर, तो ये वाली कंपनी का Cash Flow अगर मैं देखूँ तो ये मुझे दिख रहा है माइनस में। तो मैं जाके देखता हूँ कि पहले अच्छा चल रहा था मामला, फिर धीरे धीरे कम होने लगा, फिर माइनस में चला गया। तो क्या ऐसा हो गया इसमें, तो प्रॉफिट्स फ्रॉम ऑपरेशन यहाँ पर कम होते जा रहे, देखिए आप, ठीक है। रिसीवेबल्स भी थोड़े कम होते जा रहे, ठीक है। इन्वेंट्री थोड़ी सी है इसकी, पहले तो जाते थे माल, अब जा नहीं रहे, ठीक है, इन्वेंट्री में आ गए, ठीक है। देन और कौन सी चीज़ें यहाँ पर इतना कुछ है नहीं, ठीक है। अब नीचे वाले सिनेरियो में क्या दिखा रहा है, कैश फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, तो यहाँ पर उसने कुछ फिक्स्ड एसेट्स परचेज किए हैं अराउंड हंड्रेड करोड़ के, ठीक है। तो यहाँ से पैसे चले गए। कुछ सोल्ड किए हैं तो दो करोड़ आ गए यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर इंटरेस्ट रिसीव जो हुआ है सेवनटीन करोड़ से, ठीक है। अदर इन्वेस्टिंग आइटम्स अगर कुछ इन्वेस्ट किया होगा इसने कोई एडवांसमेंट में या तो फिर कोई टेक्नोलॉजी दे के आया रहेगा तो वहाँ पर पैसे खर्चा हुए रहेंगे, ठीक है। तो वो इतने हैं, ठीक है। अब यहाँ पर कैश फ्रॉम फाइनेंसिंग एक्टिविटी में देखूँ मैं तो प्रोसीड्स फ्रॉम शेयर्स से कुछ नहीं आया है, ठीक है। प्रोसीड्स फ्रॉम बोरिंग मतलब ये कि उसने कोई लोन लिया है क्या, तो नहीं लिया है, ठीक है। अब रीपेमेंट ऑफ बोरिंग्स, तो पुराना कुछ लोन होगा तो उसको चुकाया होगा तो वहाँ उसके पैसे चले गए, ठीक है।
इंटरेस्ट पे किया है इसने कुछ सेवनटीन करोड़ का, डिविडेंड्स भी पे किया है, जो डिविडेंड्स पेइंग कंपनी में आती है, ठीक है। तो 112 करोड़ का डिविडेंड्स अपने शेयर होल्डर्स को दिया है इसने, ठीक है। तो ये सारे सिनेरियोज को देखिए तो उसकी वैल्यू डाउन हो गई है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग कैलकुलेट करेंगे कैश फ्लोस। और Cash Flow में ज़्यादा एक चीज़ देखनी है कि कंपनी ने ज़्यादा बॉरिंग्स लेना नहीं चाहिए, ज़्यादा लोन्स वगैरह नहीं लेना चाहिए, और कंपनी की ऑपरेटिंग एक्टिविटी से प्रॉफिट काफ़ी अच्छा आना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोग देखेंगे इसमें। अब नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर देखेंगे हम लोग Operating profit margin, जिसको हम लोग बोलते हैं OPM percentage. इसका मतलब ये होता है कि कंपनी जो बिजनेस कर रही है उस पर कितना मार्जिन गेन कर रही है, ठीक है। तो इसको हम लोग OPM percentage से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग जाएंगे अगेन स्क्रीनर डॉट इन पर, और यहाँ पर हम लोग कोई भी कंपनी का OPM percentage देख लेंगे। जैसे कि आईटीसी का मैं देख रहा हूँ, तो ये मुझे कहाँ देखने मिलेगा, प्रॉफिट एंड लॉस में देखने मिलेगा। नीचे जाऊँगा मैं और प्रॉफिट एंड लॉस में इसको देखूँगा तो ये फोर्थ नंबर पे मुझे दिख जाएगा OPM percentage. तो किसी भी कंपनी का OPM percentage जो होता है ना, ग्रोइंग फेज में होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। और मुझे कैसे मालूम पड़ेगा कि ये अच्छा है या बुरा है, तो मुझे इसके जो कंपैरिजन की कंपनीज है ना उसको जाके इससे कंपेयर करना पड़ेगा। तो ये उसके कंपैरिजन की कंपनीज है, तो मैं क्या करूँगा, इस पर क्लिक करके उन लोग के OPM percentage देखना शुरू कर दूंगा। तो मैं जाऊँगा प्रॉफिट एंड लॉस में, मुझे क्वार्टर्स में भी ये चीज़ दिखेंगी, बट मुझे क्वार्टर का नहीं देखना है, मुझे नीचे जाके प्रॉफिट एंड लॉस का देखना है। अब यहाँ पर इन लोगों का OPM percentage कितना आ रहा है भाई, अराउंड 21, 24, 23, ठीक है। और कोई कंपनी है VST इंडस्ट्रीज़, यहाँ पर इसका कितना आ रहा है भाई, 37, 35, 30, इसका तो डिक्रीज़ हो रहा है, ठीक है। और कोई कंपनी NTC, यहाँ पर इसका कितना आ रहा है भाई, इसका 35 था, फिर 25, फिर 16, तो और डिक्रीज़ हो जा रहा है। मतलब इन सब कंपनीज़ में अगर मैं देखूँ तो आईटीसी का अच्छा दिख रहा है, है ना, कि आईटीसी का जो OPM percentage है वो एक अच्छे रेशो में चल रहा है और गिर भी नहीं रहा है ज़्यादा, ओके। तो एक अच्छी बात है कि आईटीसी अच्छा प्रॉफिट गेन कर रही है, तो एक अच्छी साइन है किसी कंपनी के लिए। अब नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे अर्निंग पर शेयर, जिसको हम लोग बोलते हैं EPS। EPS का फॉर्मूला होता है भाई, जो नेट प्रॉफिट है किसी कंपनी का, अगर मैं उसको डिवाइड कर लूँ उसके नंबर ऑफ शेयर्स से, तो मुझे अर्निंग पर शेयर निकल के आ जाएगा। क्या निकल के आ जाएगा, अर्निंग पर शेयर। अब EPS के केस में दोनों भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि कंपनी का नंबर ऑफ शेयर्स हम लोग को नीचे दिख रहा है और ऊपर दिख रहा है नेट प्रॉफिट, ओके। तो अगर नेट प्रॉफिट किसी कंपनी का बढ़ रहा है तो क्या चीज़ समझ में आ रही है भाई कि कंपनी का EPS बढ़ते रहेगा, ओके, अर्निंग पर शेयर उसका बढ़ते रहेगा। तो ये कभी भी EPS ग्रोइंग फॉर्मेट में होना चाहिए। देखिए EPS कभी भी ग्रोइंग फॉर्मेट में होना चाहिए। तो यहाँ पर ये हम लोग कैसा देखेंगे, तो हम लोग कोई कंपनी ले लेंगे। यहाँ पर मैं फॉर एग्जांपल ले रहा हूँ टाइटन, अगेन हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस में जाएंगे, नीचे जाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस में, और इसमें ये जो सीक्वेंस है इसमें सेकेंड लास्ट देख लेंगे EPS। तो EPS देखिए आप यहाँ पर टेन था, देन ट्वेंटी फोर हो गया, देन थर्टी सिक्स हो गया, मतलब कंटिन्यूसली ग्रो हो रहा है। तो ऐसी कंपनी में हम लोग को हाथ डालना है जिसमें EPS कंटिन्यूसली ग्रो हो रहा है, ना कि कोई ऐसी कंपनी जिसमें EPS यहाँ पर कम होते जा रहा हूँ। तो मैं एग्जांपल देखता हूँ, यहाँ पर टाटा स्टील की देख लेता हूँ, और यहाँ पर देखिए EPS कुछ एक्चुअल समझ में नहीं आ रहा है, कम ज़्यादा कम ज़्यादा हो रहा है, ग्रोइंग फेज़ में इतना कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो हम लोग को ऐसी कंपनी देखनी है जहाँ पर EPS इन ग्रोथ हम लोग को देखने मिले, ठीक है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेशियो है भाई यहाँ पर प्राइस टू अर्निंग रेशियो, जिसको हम लोग बोलते हैं P E ratio, ठीक है। अब P E ratio में हम लोग ने क्या किया है, हम लोग ने करंट मार्केट प्राइस को डिवाइड कर दिया अर्निंग पर शेयर से। जो हम लोग ने देखा ना अभी अर्निंग पर शेयर, हम लोग ने करंट मार्केट प्राइस को उससे डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो ये रेशियो निकल के आ गया। अब पीई में एक चीज़ बोली जाती है कि भाई किसी भी कंपनी का पीई थोड़ा सा कांस्टेंट रहना चाहिए, मतलब इसमें कंसिस्टेंसी होना चाहिए, इसमें फ्लक्चुएशन ज़्यादा होना नहीं चाहिए, ठीक है। और एक चीज़ क्या डिक्रीजिंग फॉर्मेट में होना चाहिए, ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं होना चाहिए। अगर इंक्रीज़ हो रहा है तो ये एक निगेटिव सेंटीमेंट है। अब इसको समझो कि किसी भी कंपनी की करंट मार्केट प्राइस अगर ऊपर है और EPS नीचे है, अब EPS का मतलब यही हम लोग समझते हैं कि नेट प्रॉफिटेबिलिटी मतलब अर्निंग पर शेयर। अगर EPS बढ़ रहा है मतलब प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ रही है, ठीक है, करंट मार्केट प्राइस बढ़ रहा है तो ये भी एक अच्छी साइन है। दोनों अगर साथ में चल रहे हैं तो एक अच्छी बात है, ठीक है। अब ऐसे समझो कि किसी कंपनी की करंट मार्केट प्राइस एकदम इंक्रीज होती जा रही है और EPS मतलब नेट प्रॉफिट उसका कुछ है ही नहीं कंपनी का, मतलब समझ के चलो कि कुछ ना कुछ बड़े मैनिपुलेशंस चल रहे हैं। तो ऐसी कंपनी हम लोग बोल सकते हैं फर्जी कंपनी है जहाँ पर बहुत ज़्यादा पीई में फ्लक्चुएशंस आते हैं। सेम चीज़ हमने आपने अगर देखी होगी ना तो ये चीज़ लास्ट ईयर अडानी की एक कंपनीज़ में चल रही थी कि उसका पीई कुछ अलग ही होता था, दूसरी कंपनीज़ का अलग होता था, इसका कुछ अलग ही होता था। अब पीई इसका इतना ज़्यादा होता था बट इसकी स्टॉक की प्राइस कहीं ऊपर होती थी, मतलब वन साइडेड मूवमेंट देती थी। बाद में हम लोग को पता चला कि कैसे इसमें प्रॉब्लम्स आए कंपनी में, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या कंक्लूड करेंगे कि अगर किसी कंपनी का पीई अगर इंक्रीज़ हो रहा है so it is not a good sign, हम लोग ऐसी कंपनी में हिस्सा नहीं लेंगे। और अगर फ्लैट है तो ओके है, अगर डिक्रीज़ हो रहा है तो अच्छी साइन है हमारे लिए, ठीक है। अब इसको हम लोग कैसे चेक करेंगे, तो यहाँ पर हम लोग डाल देंगे एक कंपनी का नाम, जैसे मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर टाटा एलेक्सी, और टाटा एलेक्सी का पीई मुझे दिख रहा है यहाँ पर दैट इज़ सिक्सटी वन पॉइंट सिक्स, ठीक है। अब कैसे मालूम पड़ेगा कि पीई इंक्रीज़ हो रहा है या डिक्रीज़ हो रहा है, तो मैं अगेन सेम चीज़ करूँगा कि मैं हिस्टोरिकल पीई भी देखना शुरू करूँगा। तो पीई में लिखूंगा, यहाँ पर नीचे लिख के आ जाएगा हिस्टोरिकल फाइव ईयर्स डेटा, और अगेन पीई लिखूंगा हिस्टोरिकल थ्री ईयर्स डेटा। तो पाँच साल पहले इस कंपनी का पीई कितना था भाई, ट्वेंटी फाइव, तीन साल पहले फोर्टी फाइव, और अभी कितना है सिक्सटी वन। तो ये डिक्रीज़ तो हो नहीं रहा भाई, ये इंक्रीज़ होती जा रहा है, वो भी काफ़ी ज़्यादा। आ रही बात समझ में। So it is not a good sign. अगर मैं कोई और कंपनी की बात करूँ, मैं बात करता हूँ डीमार्ट की, डीमार्ट जो कि एक अच्छी कंपनी मानी जाती है। तो पाँच साल पहले इसका पीई था वन ज़ीरो थ्री, देन हो गया वन ज़ीरो नाइन, देन और कम हो गया वन ज़ीरो टू। तो ये एक रेंज के अंदर हम लोग को दिख रहा है, ठीक है, इसमें ज़्यादा फ्लक्चुएशंस हो नहीं रहे हैं, ठीक है। मैं इन्फोसिस एक अच्छी कंपनी की बात करूँ तो पाँच साल पहले इसका पी था ट्वेंटी वन, देन तीन साल पहले twenty four, then again twenty one. तो ये एक अच्छी साइन हम लोग को दिख रही है कंपनी में, और जितना ये डिक्रीज़ होगा और अच्छी बात रहेंगे, ठीक है। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पैरामीटर पे, that is quick ratio. Quick ratio का मतलब ये हो रहा है कि कैपिटल which the company है अगेंस्ट देयर एक्सपेंसेस, मतलब कंपनी का अगर कुछ खर्चा है तो उसके अगेंस्ट में उसके पास में पैसे कितने हैं, ठीक है। जैसे हम लोग में होता है ना कि अगर हमारी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग काफ़ी ज़्यादा हाई हो गई है तो लोग बोलते हैं कि आप इतना खर्चा क्यों कर रहे हैं, तो पब्लिक क्या बोलती है, भाई हम लोग कमा रहे, हम लोग कमा रहे एक लाख रुपये तो पचास हज़ार रुपये का हमारा खर्चा है, हम लोग को चलता। तो अगर वाकई में अगर उनका, उनकी कमाई ज़्यादा है, अगर उनके पास में कैपिटल ज़्यादा है, तो उन लोग अपने एक्सपेंसेस को ईजीली टेक ओवर कर सकते हैं, ठीक है। तो कंपनी में भी सेम चीज़ चलती है कि उसका Quick ratio ज़्यादा है या कम है, ठीक है। तो हम लोग इसको देखते हैं। यहाँ पर मैं कंपनी की बात करता हूँ भाई सिप्ला, और इसका Quick ratio कैसा निकालेंगे, यहाँ पर लिख लेंगे भाई Quick ratio, और सिप्ला का Quick ratio निकल के आ रहा है टू पॉइंट थ्री वन। मतलब अगर इसका खर्चा है एक रुपये तो इसके पास इसका Quick ratio कितना निकल के आ रहा है टू पॉइंट थ्री वन, मतलब डबल से ज़्यादा उसके पास में कैपेसिटी है, उसके पास में उतना कैपिटल है कि उसके एक्सपेंसेस को वो टेक ओवर कर सके। तो ऐसी कंपनी क्या कर सकती है फिर, ऐसी कंपनी कहीं ना कहीं डेवलपमेंट कर सकती है, एक्सपेंस अपने बढ़ा सकती है, क्योंकि उनके पास में पैसा है रखा हुआ। आ रही बात समझ में? तो एक अच्छी साइन है। तो किसी भी कंपनी का Quick ratio अगर एक से ज़्यादा है तो गुड, और एक से अगर कम है तो मतलब हम लोग के लिए बैड साइन है, ठीक है। अब नेक्स्ट पैरामीटर है हमारे सामने ROCE, मतलब Return on capital employed. इसका सिंपल सा मतलब तो यही होगा कि जो भी कैपिटल एम्प्लॉय किया है कंपनी ने या लगाया है उस पर उसको रिटर्न कितना मिल रहा है या उसकी प्रॉफिटेबिलिटी क्या है, ठीक है। किसी भी कंपनी की अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी मतलब क्या, तो आमतौर पे ये बोला जाता है कि किसी भी कंपनी की अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी मतलब ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो ये रेशो में अगर ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा आ रहा है तो एक अच्छी साइन है, और अगर कम आ रहा है तो अच्छी साइन नहीं है, ठीक है। कोई एग्जाम्पल है कि यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं I T C, और ये हम लोग को कहाँ देखने मिलेगा, हम लोग नीचे जाएंगे ratios में, और ratios में आप लोग को देखने मिल जाएगा ROCE percentage. तो इसका ROCE देखो कितना है, थर्टी नाइन परसेंट, और इंक्रीजिंग होते जा रहे हैं। तो काफ़ी अच्छी साइन है कि कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी कितनी ज़्यादा है। आ रही बात समझ में। अब नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर, that is ROE, मतलब Return on Equity. इसका मतलब ये है कि return that company is generating from each and every penny of share holder. मतलब ये, मतलब ये कि जो भी शेयर होल्डर्स ने या जो भी पब्लिक ने शेयर्स खरीदे हैं कंपनी के, तो उन शेयर्स से या उनके पैसों से कंपनी कितना रिटर्न जनरेट करती है, ठीक है। तो आमतौर पे बोला जाता है कि it should be at least more than ten percent, ten percent से ऊपर ही होना चाहिए, और फिफ्टीन परसेंट से भी ऊपर होना चाहिए, और टेन से नीचे है तो एकदम रद्दी कंपनी है। आ रही बात समझ में। तो यहाँ पर ये चीज़ हम लोग कहाँ देखेंगे, ये चीज़ भी ratios के थोड़ा ऊपर जाएंगे ना आप, तो यहाँ पर आप लोग को बैलेंस शीट से ऊपर मिल जाएंगे। तो ये कंपनी का ROE देख लीजिए कितना अच्छा है। हम लोग टेन की बात कर रहे थे, यहाँ पर कितना है, लास्ट ईयर ट्वेंटी नाइन परसेंट का है। आ रही बात समझ में। यहाँ पर कोई और कंपनी की बात करें, अच्छी कंपनी की, जैसे ब्रिटानिया की बात कर रहा हूँ मैं, तो ब्रिटानिया का तो ब्रिटानिया का ROE देखिए आप लोग कितना ज़बरदस्त है, सिक्सटी सेवन परसेंट लास्ट ईयर का। तो इसको बोलते हैं अच्छी कंपनी। आ रही बात समझ में। अब नेक्स्ट रेशो की बात करते हैं हम लोग यहाँ पर Share Capital. Share Capital का मतलब मैं आप लोगों को समझाता हूँ, इसका फॉर्मूला देख लीजिए आप लोग। इसका मतलब है भाई number of total shares into face value. अब इसका मतलब क्या निकल के आ रहा है भाई, शेयर्स जो है कंपनी के फेस वैल्यू से अगर मैं इंटू कर रहा हूँ तो शेयर्स की वैल्यू टोटल निकल के आ जा रही है, कैपिटल वैल्यू निकल के आ रही है कि कितने का शेयर है। जैसे कि अगर दस लाख शेयर है और दस रुपये की वैल्यू के है तो पूरी वैल्यूएशन क्या निकल के आ रही है, एक करोड़ की वैल्यूएशन निकल के आ रही है। तो ये कंपनी का Share Capital हो गया, ठीक है। अब एक क्वेश्चन अगर मैं आप लोग से पूछूं कि किसी भी कंपनी का अगर Share Capital इंक्रीज़ हो रहा है, Share Capital इंक्रीज़ हो रहा है, तो क्या ये एक अच्छी साइन है? नहीं, ये एक अच्छी साइन नहीं है। क्यों? क्योंकि किसी भी कंपनी की फेस वैल्यू तो चेंज होती नहीं है। तो अगर Share Capital इंक्रीज़ हो रहा है तो किसकी वजह से हो रहा है? टोटल नंबर ऑफ शेयर्स की वजह से हो रहा है, और ये एक अच्छी साइन होती नहीं है, हम लोग को पहले से पता ही, ठीक है। तो Share Capital कभी भी सेम ही रहना चाहिए, फिर ना इंक्रीज़ होना चाहिए ना ज़्यादा डिक्रीज़ होना चाहिए, वो कांस्टेंट ही रहना चाहिए, वही अच्छी बात है, है ना। तो इसको हम लोग कैसा देखेंगे, हम लोग जाएंगे सीधा और बैलेंस शीट में देख लेंगे इसको। ये देखिए, ये जो भी कंपनी है ना, कौन सी है, ब्रिटानिया। तो ब्रिटानिया का देख लीजिए आप लोग, Share Capital सेम चल रहा है। आ रही बस समझ में। मतलब ये कंपनी का जो भी मामला चल रहा है ना, ये इसके करंट मार्केट प्राइस की वजह से चल रहा है। इसने अपने शेयर्स को कभी बढ़ाया ही नहीं है और इसको ज़रूरत भी नहीं पड़ी है, ये प्रॉफिटेबल कंपनी है। आ रही बस समझ में। अब कोई और कंपनी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ डी एल एफ की। अब ये जो कंपनी की बैलेंस शीट में मैं जाऊँगा तो यहाँ पर Share Capital देखिए आप, कंटिन्यूसली इंक्रीज़ होती आ रहा है। मतलब ये कंपनी क्या कर रही है, अपने शेयर्स को बढ़ाती आ रही है मार्केट में। It is not a good sign. ये चीज़ को और अच्छे से आप लोगों को देखना है कि इसने बढ़ाई है कम करी। तो सिंपल सेम फॉर्मेट हम लोग यूज़ करेंगे। हम लोग ऊपर टॉप पे जाएंगे, इसको एक्सपोर्ट कर लेंगे और डेटा शीट में जाके देख लेंगे कि नंबर ऑफ शेयर्स कितने दिखा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे बोरोइंग्स या डेप्ट। तो डेप्ट का मतलब ये कि लोन। तो स्टॉक मार्केट में जो भी कंपनीज होती हैं उन लोग आमतौर पे बोरोइंग्स लेते रहते हैं, ठीक है। और जो कंपनी नहीं लेती है वो एक अच्छी कंपनी मानी जाती है, ओके। अब लोन लेने की नौबत आई क्यों है, तो ये रीज़न भी हम लोग को देखना होगा, ठीक है। तो आमतौर पे लोन लिए क्यों जाते हैं, क्योंकि बहुत सी कंपनी जो अच्छी होती है ना, उन लोग अपने एडवांसमेंट के लिए बोरोइंग्स लेते हैं और उसको चुका भी देते हैं। बट जो बैड कंपनीज होती है ना, जिनके पास पैसा तक नहीं है चलाने के लिए, तब जाके उन लोग लोन लेते हैं और अपने पैसों को चुकाते हैं। तो ऐसी कंपनी में हम लोग ने हाथ डालना नहीं चाहिए। तो सिंपल सा फैक्टर यही है कि जो कंपनी पे बोरोइंग ज़्यादा है उसमें हम लोग को हाथ ही नहीं डालना है। आ रही बात समझ में। अब ये जो फैक्टर है ना बोरोइंग्स, ये बैंकिंग सेक्टर में नहीं चलेगा, बैंकिंग और फाइनेंस स्टॉक्स में नहीं चलेगा, क्योंकि बैंकिंग्स में एक्चुअली जो लोन होता है ना वो एक एसेट माना जाता है। अब ये कैसे आप लोग देखेंगे, तो आप जाएंगे यहाँ पर और यहाँ पर डाल देंगे किसी भी कंपनी का डेप्ट।
जैसे ही क्लिक करेंगे तो वो आपको दिखा देगा कि इतने करोड़ इसमें डेप्ट है। तो ये देखिए, ये कंपनी वन फिफ्टी टू करोड़ की है, ठीक है, और इस पर डेप्ट कितना है भाई, फिफ्टी फोर करोड़ का है। तो इतना सारा तो डेप्ट है इस पर, वन थर्ड तो इस पर डेप्ट है। अगर मैं बात करूँ भाई भारती एयरटेल की, तो ये कंपनी का जितना भी मार्केट कैप है ना, उसका हाफ तो उसका डेप्ट है, मतलब फिफ्टी परसेंट डेप्ट है ये कंपनी पर। तो हम कुछ सोच सकते हैं कि कोई भी कंपनी अगर डेप्ट की बेसिस पे चल रही है, मतलब फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा तो डेप्ट है उस कंपनी पर, तो क्यों ये कंपनी अच्छी होगी? जो कंपनी का मेजर पार्ट अगर डेप्ट नहीं है और वो खुद के पैसों पे चलती है कंपनी, तो वो अच्छी कंपनी मानी जाती है। आ रही बात समझ में? तो ऐसी कंपनी को हम लोग को अवॉइड करना है जिस पर डेप्ट ज़्यादा है, और बेसिकली तो हम लोग को ऐसी कंपनी में काम करना चाहिए जिस पर डेप्ट ही ना हो। आ रही बात समझ में? अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेशो हम लोग देखेंगे यहाँ पर डेप्ट टू इक्विटी रेशो। अब किसी को फाइंड आउट करना है कि कौन सी कंपनी है जो लोन की बेसिस पे चलती है या अपने पैसों पे चलती है, सिंपल मैं बता रहा हूँ आपको। तो यहाँ पर ये रेशो देख लो, डेप्ट टू इक्विटी रेशो। इसका मतलब क्या हो रहा है भाई, टोटल बोरोइंग्स या टोटल डेप्ट divided by share capital plus total assets. मतलब नीचे पैसा ले लो खुद का कंपनी का और ऊपर ले लो भाई लोन। तो अगर माइनस में वैल्यू आ रही है या वैल्यू कम में आ रही है, एक से कम में आ रही है, मतलब इनके पास खुद का कैपिटल ज़्यादा है। अगर वैल्यू एक से ज़्यादा आ रही है मतलब इन्होंने लोन ज़्यादा लिया है। आ रही बात समझ में? तो यहाँ पर देख लीजिए आप लोग, अगर डेप्ट to equity ratio less than one निकल के आ रहा है तो कंक्लूजन क्या है, कंपनी गुड है। लेस देन वन है मतलब क्या, Share Capital ज़्यादा है, लोन कम है। अगर वन से टू के बीच में मतलब ओके ओके, और अगर मोर देन टू है मतलब क्या, इस पर लोन ज़्यादा है और इसका खुद का पैसा नहीं है। ओके, जैसे हम लोग एग्जाम्पल देख लें यहाँ पर, तो ये वाली कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशो अगर मुझे देखना है तो मैं लिखूंगा डेप्ट टू इक्विटी रेशो, और ये कितना निकल के आ रहा है भाई, टू पॉइंट नाइन वन। तो देखिए यहाँ पर टू पॉइंट नाइन वन मतलब एक बुरी साइन है कि ये कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशो वन से ऊपर आ रहा है और टू से भी ऊपर आ रहा है। ओके, अभी अगर मैं कोई और कंपनी ले लूँ, अडानी, अडानी ग्रीन ले लेता हूँ, इसका डेप्ट टू इक्विटी देखिए कितना ज़्यादा है, सेवन पॉइंट फोर टू। तो ये एक अच्छी साइन नहीं होती है किसी भी कंपनी की। अगर मैं कोई अच्छी कंपनी की बात करूँ, मैं डीमार्ट की बात करूँ, तो डीमार्ट का देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर, इनको ज़रूरत ही नहीं है लोन लेने की, इनके पास इतना Cash Flow पड़ा है, इतना पैसा इन लोग जनरेट कर लेते हैं कि इन लोग को बोरोइंग्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। आ रही बात समझ में? अब यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट पैरामीटर देखेंगे, that is P E G ratio. P E G ratio actually किसी भी स्टॉक की फेयर वैल्यू डिसाइड करने के लिए आ, माना जाता है ये रेशो। पी ई जी रेशो मतलब क्या, हम लोग ऐसा सिंपल बोल सकते हैं कि price to earning growth ratio हम लोग इसको बोलेंगे कि पीई रेशो से ज़्यादा सिग्निफिकेंस हम लोग को दे देता है पीईजी रेशो। तो यहाँ पर अगर मैं कोई कंपनी का नाम डालूँ भाई ल्यूपिन लेबोरेटरीज, तो यहाँ पर इसका पीईजी रेशो कितना निकल के आ रहा है, टेन पॉइंट टू। तो किसी भी कंपनी का पीईजी रेशो अगर वन से कम होता है ना तो वो एक अच्छी कंपनी मानी जाती है, और अगर ज़ीरो पॉइंट फाइव से कम है तो एक अपॉर्चुनिटी समझ के चलो, बट वन के ऊपर अगर है ना तो it is not a good sign. तो यहाँ पर इसका पीईजी रेशो काफ़ी ज़्यादा है, it is not a good sign. Okay, अब जो कंपनी का पीईजी रेशो कम होगा ना तो वो अच्छी कंपनी मानी जाएंगी। यहाँ पर जैसे मैं देख रहा हूँ एक कंपनी एम्फासिस, इसका पीईजी रेशो 1.49 है, बट वन से कम नहीं है। तो हम लोग को ये रेशो की कंपनी अगर निकालनी है तो हम लोग स्क्रीनर में जाके इसको देख सकते हैं अच्छे से कि कौन सी कंपनी का पीईजी रेशो वन से कम आ रहा है, हम लोग को ऐसी कंपनी देखनी है। अब यहाँ पर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट देखेंगे हम लोग इन्वेंट्री, कि किसी कंपनी के पास में कितना स्टॉक्स पड़ा हुआ है। ओके, इसको हम लोग बोलते हैं उसकी इन्वेंट्री। अगर ज़्यादा स्टॉक्स पड़ा हुआ है तो एक अच्छी साइन नहीं है, और स्टॉक्स अगर कम पड़े हुए हैं, मतलब ज़्यादा रिलीज़ होते जा रहे हैं, बिक जा रहे हैं, सेल्स हो जा रहे हैं, तो एक अच्छी साइन है। ठीक है, अब क्यों मैं ये चीज़ बोल रहा हूँ कि ज़्यादा पड़े हुए तो अच्छी बात नहीं है, क्योंकि इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। अगर ज़्यादा महीनों तक किसी कंपनी के पास में स्टॉक्स पड़ा हुआ है तो या तो वो स्पॉइल हो जाएगा, या उसकी एक्सपायरी करीब आ जाएंगी, या हो सकता है कि वो चोरी हो जाए, या बहुत से ऐसे प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर कैसे हम लोग कैलकुलेट करें कि अच्छी कंपनी है या बुरी है, तो यहाँ पर आ जाएगा next point, that is days inventory outstanding. अब सपोज़ करो कि किसी एक बंदे की सेलिंग कैपेसिटी ऐसी है कि वो एक दिन में दस प्रोडक्ट्स बेच सकता है, और कंपनी में उसने बनवा के रख लिए भाई सौ प्रोडक्ट्स वेयर हाउस में पड़े। ओके, तो उसका डेज़ इन्वेंट्री आउटस्टैंडिंग क्या हो जाएगा, टेन डेज़, कि दस दिन में वो पूरे प्रोडक्ट्स को बिका देंगे। आ रही बात समझ में? तो कंपनी में भी सेम चीज़ हम लोग को देखनी होगी कि उसके प्रोडक्ट्स कितने दिन में बिकने वाले। ओके, तो कैसे देखेंगे हम लोग, यहाँ पर हम लोग सर्च करेंगे सपोज कोई एक कंपनी आईटीसी, और यहाँ पर डाल देंगे हम लोग डेज़ इन्वेंट्री आउटस्टैंडिंग, और वो यहाँ पर दिखा रहा है वन फोर्टी एट डेज़। मतलब आईटीसी के पास में इतने प्रोडक्ट्स बचे हैं कि वो वन फोर्टी एट डेज़ तक बिकेंगे, मतलब इतनी ज़्यादा दिनों की इन्वेंट्री इसके पास पड़ी हुई है जो इतने दिन तक बिकेंगे। तो अब इतने दिन तक बिकेंगे मतलब इतना ज़्यादा माल इसने जमा करके रख लिया है, it is not a good sign. Okay, तो ये कम होना चाहिए। अगर हम लोग कोई अच्छी कंपनी की बात करें, डीमार्ट की मैं बात करूँ या मैं कोलगेट की बात करूँ, तो कोलगेट का डेज़ इन्वेंट्री आउटस्टैंडिंग कितना है, सिक्सटी एट डेज़ का दिखा रहा है, है ना। डी मार्ट की बात करूँ तो डी मार्ट का दिखा रहा है भाई थर्टी टू डेज़। तो जितना मतलब जल्दी जल्दी रोटेशन होगा ना, अच्छी बात है, वरना ज़्यादा टाइम तक हम लोग ने रुका के रख दिया ना तो यहाँ पर स्पॉइलेज का चांसेस है, एक्सपायरी का चांसेस है यहाँ पर। अब नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे यहाँ पर डेप्टर डेज। ओके, अब इसका मतलब क्या होता है, how fast a company can collect the money from the sales. Okay, मतलब उधारी कितनी जल्दी वसूल करती है कंपनी। एक कंपनी ने जब अपने प्रोडक्ट्स मार्केट में लेके आए हैं तो लोगों से पैसा लिया है या कुछ उधारी के लेवल पे दे दिया है। ओके, तो कितना जल्दी कलेक्ट कर पा रही है, ये एक अच्छी साइन होती है किसी कंपनी के लिए, और अगर लेट कर पा रही है मतलब एक बुरी साइन है। ओके, तो इसको भी हम लोग डाल के देख सकते हैं। यहाँ पर हम लोग डाल देंगे डेप्टर्स, डेप्टर डेज, और ये जो कंपनी है डीमार्ट का कितना निकल के आ रहा है, एक दिन भी नहीं है, मतलब उसको टाइम ही नहीं लगता है, फ़ौरन पब्लिक पे कर देती है। आ रही बस समझ में। और कोई और कंपनी की अगर मैं बात करूँ तो, जैसे आईटीसी की बात करूँ तो आईटीसी का यहाँ पर फिफ्टीन डेज़ दिखा रहा है, तो बुरी साइन नहीं, अच्छी साइन नहीं है ये, ठीक है। और जितना ज़्यादा डेज़ रहेंगे ना वो अच्छी बात नहीं होगी। और मैं डाल देता हूँ यहाँ पर तेजस नेटवर्क्स, तो इनका दिखा रहा है वन नाइन्टी एट डेज़, दो सौ दिन ये लोग खाली वेट कर रहे हैं लोगों से पैसा कलेक्ट करने का। It is not a good sign, okay. तो आ रही बात समझ में। तो जैसा हम लोग ने देखा था डेज़ इन्वेंट्री आउटस्टैंडिंग, तो ये नाइन्टी डेज़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तीन महीने तक भाई ठीक है कि इन्वेंट्री मेंटेन है, तो सेम ये चीज़ भी ज़्यादा दिन तक नहीं होना चाहिए कि दो महीना बहुत हो जाता है कि किसी भी बंदे से पैसे कलेक्ट करने के लिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आ रही बात समझ में। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो गाइज़ अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक कर दीजिए, और अगर आपके कोई क्वेरीज है तो इसे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए। तो आज के वीडियो के लिए इतना काफ़ी, हम लोग इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।